Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं एमसीक्यूज, यानी कि अभी तक रीजनिंग में सात लेक्चर जो भी आपको प्रोवाइड कराए गए थे CGPSC prelims crash course के तहत, उस पर आधारित हम लोग यहाँ पे प्रश्नों की बात करेंगे। यानी कि कहीं ना कहीं आप अपना यहाँ पे एनालिसिस कर सकते हैं कि आपकी तैयारी कितनी बेहतरीन और बेहतर तरीके से हो चुकी है या अभी भी इस पे थोड़ा सा मेहनत करने की आवश्यकता है। तो कहीं ना कहीं आप एक अपना क्या कर पाएंगे, आकलन कर पाएंगे और उसके बेसिस पे आप अपकमिंग एग्जाम्स की तैयारी को और बेहतर बना पाएंगे। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। और आज के सेशन की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे हम लोग क्वेश्चंस तो सॉल्व करेंगे, लेकिन यहाँ पे हम लोगों ने जो अप्रोच यूज किया था, यानी कि हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट्स की यहाँ पे बात नहीं करेंगे, हम लोग केवल और केवल क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए जो स्मार्ट अप्रोच हम लोगों ने डिस्कस किया था लेक्चर के, अगर हम बात करें कॉन्सेप्ट्स को सीखने के बाद, यानी कि लेक्चर में जब हम लोगों ने बेसिक कॉन्सेप्ट्स को सीखने के बाद जो अप्रोच फॉलो किया था, जो कि अपने को क्या करना है एग्जाम हॉल में फॉलो करना है, उसी अप्रोच को हम लोग यहाँ पे फॉलो करते हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। यानी कि यहाँ पे हम लोग क्वेश्चंस का बेसिक बिल्कुल भी डिस्कस करने वाले नहीं है। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। और आज के सेशन का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अगर हम बात करें यहाँ पे पहले क्वेश्चन की, तो पहला क्वेश्चन आपका कैलेंडर पर बेस्ड है और फटाफट से सभी लोगों को आंसर करके बताना है कि पूछे गए प्रश्न का उत्तर क्या होगा। और ऐसे प्रश्नों को हम लोगों ने ऑलरेडी कैलेंडर जब हम लोगों ने डिस्कस किया तो वहां पे हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। क्लियर? तो अगर बात करें यहाँ पे पूछा जा रहा है अप्रैल 2001 की किन तारीखों को क्या पड़ेगा आपका, वेंसडे पड़ेगा, यानी कि बुधवार पड़ेगा। तो सबसे पहले तो हम निकाल लेते हैं कि अप्रैल की एक तारीख को कौन सा दिन होगा, यानी कि 2001 की अगर हम बात करें तो ईयर कितने कंप्लीट हो चुके हैं, तो ईयर कंप्लीट हो चुके हैं अपने कितने 2000। और हमें पता है 2000 यानी कि सेंचुरी की अगर हम बात करें तो 2000 का रिमाइंडर होता है जीरो। इसके बाद हम बात करेंगे अगर 2001 की, तो 2001 में जनवरी हो चुका है, फरवरी हो चुका है, मार्च हो चुका है, यानी कि तीन तीन छः और एक अप्रैल की बात करेंगे सात, यानी कि एक अप्रैल को दिन आपका पड़ेगा क्या, संडे, यानी कि वीक का कोई भी ऐसा दिन नहीं होगा जो वीक की साइकिल को कंप्लीट ना कर पाए। अगर एक तारीख को संडे पड़ा तो दो तारीख को मंडे, तीन को ट्यूसडे और चार तारीख को वेंसडे। अगर हम बात करें चार तारीख से यहाँ पे आपके पास एक ही ऑप्शन बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि फोर्थ, इलेवेंथ, एटीन्थ और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल को क्या पड़ेगा, वेंसडे पड़ेगा। चार में सात जोड़ोगे ग्यारह, ग्यारह में सात जोड़ोगे अट्ठारह, अट्ठारह सात पच्चीस, हर सातवें दिन आपको क्या मिलेगा, सेम डे देखने को मिलेगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बेस्ड है किस पर, ब्लड रिलेशन, यानी कि रक्त संबंध पर आधारित प्रश्न है। तो फटाफट से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। बोला जा रहा है ए क्या है, डी का भाई है, A is the brother of D.
डी का जेंडर क्लियर नहीं हुआ। सी और डी क्या है, बहनें हैं, यानी कि डी का भी जेंडर यहाँ पे क्लियर हो गया और सी और डी क्या है, दोनों बहनें हैं, यानी कि female member of the family. A का पुत्र जी का भाई है, ए का जो पुत्र है वो क्या है, जी का भाई है, तो ए का एक क्या होगा, बेटा होगा, जो कि किसका भाई है, जी का भाई है, लेकिन जी का जेंडर यहाँ पे क्लियर नहीं होता हुआ दिखाई दे रहा है। यदि ए एच से विवाहित है तो ए का पुत्र जी का भाई है, यानी कि ए का कोई पुत्र है, और अगर हम बात करें जी की तो जी भी क्या हो जाएगा, ए का पुत्र या फिर पुत्री हो जाएगा। यहाँ पे बोला जा रहा है यदि ए एच से विवाहित है, A is married with H, यदि ए एच से विवाहित है तो सी एच से किस प्रकार संबंधित है। सी का अगर हम रिलेशन की बात करें तो ये हो जाएगा इनके हस्बैंड, हस्बैंड की अगर सिस्टर की बात करें तो क्या हो जाएगी, सिस्टर इन लॉ यानी कि ननद। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका अल्फाबेटिकल सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है। तो ऐसे प्रश्न में सबसे पहले हमें क्या करना होता है, ऐसे प्रश्न में सबसे पहले हमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स को काउंट कर लेना होता है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात करें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 और 16, यानी कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स आपको यहाँ पे 16 मिल रहा है। इट मीन्स हम क्या करेंगे, इनको चार चार के ग्रुप्स में बांट लेंगे। ये हो गए चार, ये हो गए चार। अब इनको जब हमने चार चार के ग्रुप्स में बांटा तो ईच ग्रुप का अगर आप फर्स्ट एलिमेंट देखो तो यहाँ पे भी बी मिल रहा है, यहाँ पे भी बी मिल रहा है और यहाँ पे भी बी मिल रहा है। इट मीन्स यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए इसको मैं रिमूव कर देता हूं ताकि एलिमेंट लिख सकें, ठीक है। तो यहाँ पे भी हो जाएगा बी। फिर अगर हम बात करें लास्ट एलिमेंट, यहाँ पे डी मिला, यहाँ पे डी मिला, यानी कि इन दोनों में भी क्या हो जाएगा, लास्ट एलिमेंट आपका डी। थर्ड एलिमेंट यहाँ पे सी, यहाँ पे सी, यानी कि जो बचे हुए हैं यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, सी। और अगर हम बात करें सेकंड एलिमेंट की तो तीनों में आपको ए दिखाई दे रहा है, इट मीन्स यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। यानी कि अगर हम बात करें आंसर की तो A D C B D C, A D C B D C, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा पूछे गए क्वेश्चन के लिए, A D C B D C. Clear. चलिए, तो काफी आसानी से आप इस प्रकार के प्रश्न को हल कर सकते हैं जो कि आपको एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे। बात कर लेते हैं यहाँ पे हम अगले पूछे गए क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका सिलॉग्स पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके लिए स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे, यानी कि हम लोग क्या करेंगे, मेन डायग्राम। मैंने सिखाया था आपको एक मेन डायग्राम होता है, एक पॉसिबल डायग्राम होता है। हालांकि यहाँ पे आपको पॉसिबिलिटी वाले केसेस या फिर आइदर और के केसेस देखने को नहीं मिलते आपके एग्जाम में, बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पे अगर हम बात करें कुछ डी क्या है, आर है, यानी कि सम डी आर आर।
नेक्स्ट वन बोला जा रहा है सभी आर क्या है, टी है, सारे के सारे आर आपके टी हो गए। फिर बोला जा रहा है कुछ टी डी नहीं है, यानी कि टी का जो सम पार्ट है, कोई भी हम ले सकते हैं हिस्सा, वो क्या नहीं है, डी नहीं है। क्लियर। अब अगर हम बात करें कुछ टी क्या है, डी है, तो ऑब्वियस सी बात है, आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं जब डी का कुछ हिस्सा क्या था, आर था, और पूरा का पूरा आर अगर टी का पार्ट है तो ऑब्वियस सी बात है जो डी का कुछ हिस्सा क्या था, आर था, वो डेफिनेटली टी का भी पार्ट होगा। तो बोला जा रहा है कुछ टी क्या है, डी है, तो ऑब्वियस सी बात है जब डी का कुछ हिस्सा टी है तो ऑब्वियस सी बात है कि टी का भी कुछ हिस्सा क्या होगा, डी होगा, यानी कि ये बिल्कुल आपका क्या है, सही निष्कर्ष दिखाई दे रहा है। फिर हम बात करेंगे सभी टी डी क्या है, टी है, ऑल डी आर टी, तो इसको हम बोलेंगे कांड से, यानी कि ये पॉसिबिलिटी का केस होगा, ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, यानी कि इसका एक पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है जिसमें पूरे के पूरे डी क्या हो जाए, आपके टी हो जाए, और आपका जो स्टेटमेंट है वो भी क्या करे, एग्जिस्ट करे। तो इसके बारे में मैंने सिलॉक्स के चैप्टर में डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। फिर बोला जा रहा है सभी आर क्या है, डी है, सारे के सारे आर क्या है, डी है, तो इसको भी हम क्या बोलेंगे, कांड से, यानी कि कुछ हिस्सा तो आर का क्या है, डी है, लेकिन बाकी का हिस्सा आर का डी है या फिर नहीं, हम ऐसा नहीं कह सकते। क्लियर। फिर बोला जा रहा है कोई भी टी डी नहीं है, यानी कि टी का कुछ भी हिस्सा डी नहीं, तो ये बात क्या है, डेफिनेटली फॉल्स है। यानी कि अगर हम बात करें उत्तर की तो केवल और केवल आपका निष्कर्ष एक क्या कर रहा है, अनुसरण कर रहा है, only conclusion one follows. Clear. चलिए, तो अगर जिन बच्चों ने सिलॉक्स नहीं पढ़ा है वो लोग पहले जाकर के सिलॉक्स का क्या देख लेंगे, सेशन देख लेंगे, तब आपको क्वेश्चंस को समझने में कोई भी कठिनाई नहीं होगी। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन आपका मिसिंग नंबर पर बेस्ड क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन की तो पाँच सात और ग्यारह, पाँच सात और ग्यारह, या फिर ऐसे बनाया जा सकता था पाँच दो और पंद्रह। अब देखना है कि क्वेश्चन किस प्रकार से यहाँ पे बनता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो पाँच और सात की बात करें, अगर इन दोनों को हम जोड़ करके क्या कर दें, एक घटा दें तो हमें नंबर क्या मिल जाएगा, ग्यारह मिल जाएगा। यानी कि इन दोनों को जोड़ करके एक घटा दें, लेकिन यहाँ पे ऐसा होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। पाँच दो सात माइनस एक करोगे तो आपका छः आएगा, जो कि आपको बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। अगर हम मल्टीप्लाई भी करें तो किसी नंबर से डिवाइड करने पे यहाँ पे आपको 11 बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा ना, तो 11 फाइव अगर हम करें 55 तो किसी नंबर से डिवाइड करने पे आपको 7 बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। यानी कि अब इसको हम क्या करेंगे, हॉरिजॉन्टली चेक करेंगे। अगर यहाँ पे हम बात करें फाइव टू से फिफ्टीन बनाने की, तो फाइव मल्टीप्लाइड बाई अगर हम टू करते हैं तो हो जाता है टेन, और प्लस ये नंबर कर देते हैं तो मिल जाता है हमें क्या, फिफ्टीन। यहाँ पे अगर देखें तो सेवन मल्टीप्लाइड बाई फाइव करते हैं तो हो जाता है थर्टी फाइव प्लस सेवन कर देते हैं तो हो जाता है फोर्टी टू, यानी कि बनता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार अगर हम बात करें इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन, प्लस इलेवन कर देंगे तो वैल्यू मिल जाएगी हंड्रेड एंड टेन, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि पूछे गए प्रश्न का करेक्ट जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 110। अगले प्रश्न की बात करें तो बोला जा रहा है ऑड वन आउट से रिलेटेड आपका क्वेश्चन देखने को मिल रहा है और यहाँ पे आपको दिया गया है जनवरी, अक्टूबर, जून और मई। अगर हम जनवरी की बात करें तो जनवरी में दिन होते हैं इकतीस, अक्टूबर में दिन होते हैं इकतीस, मई में दिन होते हैं इकतीस और जून में दिन होते हैं तीस, यानी कि करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यानी कि महीने में अगर हम दिनों के आधार पे देखें तो जो आपका जून है वो क्या है, बाकी के महीनों से अलग है, यानी कि बाकी सभी में 31 डेज होते हैं, जबकि जून की हम बात करें तो जून में आपके 30 डेज देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बेस्ड है ऑर्डर एंड रैंकिंग पर। अगर हम बात करें क्वेश्चन की तो बोला जा रहा है in a row of 30 children, यानी कि किसी भी हम फॉर्मूले की चर्चा नहीं करेंगे, हम केवल क्या करेंगे, बेसिकली एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन की अगर हम बात करें तो कितने हैं आपके 30, यानी कि 30। उसके बाद आपको बोला जा रहा है पी बाएं छोर से सातवां है। अगर हम लेफ्ट हैंड की बात करें तो पी की पोजीशन कितनी हो गई, सेवेंथ हो गई। अब जब पी की पोजीशन सेवेंथ हो गई तो पी के राइट में यानी कि पी के दाहिनी ओर कितने लोग बचे या कितने बच्चे बच गए, तो आपके बच गए 23। आगे की इंफॉर्मेशन की बात करें और क्यू दाएं छोर से नौवां है। इन 23 की अगर हम बात करें तो इनमें से हमें केवल कितने लेने हैं, 9 लेने हैं, यानी कि यहाँ पे ओवरलैपिंग का केस नहीं बनेगा। और पोजीशन की बात करें तो कितनी है यहाँ पे, नाइन्थ है। तो 23 में से हमने 9 निकाल दिए तो बीच में कितने बच गए, बीच में बच गए हमारे पास 14 चिल्ड्रन। ठीक है, आगे की इंफॉर्मेशन की बात करें तो बोला जा रहा है यदि आर क्यू के बाएं से चौथे स्थान पे है, यानी कि 1 2 3 और यहाँ पे हो गया आपका कौन, आर। टोटल थे 14, जब ये चौथे स्थान पे है तो ऑब्वियस सी बात है चौथा बंदा ये हो गया, तो यहाँ पे अब पी और आर के बीच में कितने बच गए, 10 बंदे और बच गए। टोटल आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हो। देखो यहाँ तक 7, 7 के बाद 10 मिले कितने हो गए 17, 17 के बाद ये हो गया 18, 18 3 20 और 20 की अगर हम बात करें तो 7 10 17, 17 1 18, 18 3 21, 21 के बाद अगर हम बात करें तो 9 कितने हो गए 30, यानी कि आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हो। अब यहाँ पे बोला जा रहा है पी और आर के मध्य कितने बच्चे हैं, तो पी और आर के मध्य आप देख सकते हैं आंसर कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। यानी कि इसके बाद स्ट्रक्चर हमने बना लिया, क्वेश्चन कुछ भी पूछे कहीं से भी पूछे किसी प्रकार की कोई कठिनाई नहीं होने वाली है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे फॉर्मूले की, तो फॉर्मूले से ये क्वेश्चन आपका बनता हुआ दिखाई नहीं देगा, क्योंकि हमें यहाँ पे क्या करना होगा, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना होगा और स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सारी बातें बिल्कुल क्लियर होती हुई दिखाई देंगी। यानी कि ऐसे प्रकार के अगर हम इस प्रकार के प्रश्नों की बात करें, ऐसे क्वेश्चंस की बात करें तो किसी भी फॉर्मूले से ये आपके हल नहीं होने वाले। और इसीलिए मैंने आपको बताया था कि आपको फॉर्मूलों पर डिपेंडेंट होने की ज़रूरत नहीं है। और अगर डिटेल में आप चाहते हैं ऑर्डर एंड रैंकिंग पढ़ना तो आपको एसएससी, सीएचएसएल और सीजीएल की जो क्लासेस है वहाँ पे आपको ऑर्डर एंड रैंकिंग बिल्कुल डिटेल में मिल जाएगा, वहाँ पे आप देख सकते हैं। बाकी आपको जो सात लेक्चर्स प्रोवाइड कराए वहाँ पे भी मैंने ऑर्डर रैंकिंग आपको बताया है कि स्ट्रक्चर की हेल्प से कैसे हम किसी भी क्वेश्चन का आंसर आसानी से कर सकते हैं, और खासकर जो आपके पोजीशन इंटरचेंज वाले क्वेश्चंस होते हैं जिनको लेके कहीं ना कहीं आपके मन में एक फोबिया बैठा होता है, उस क्वेश्चन में यानी कि उससे बनने वाले तीन प्रकार के प्रश्नों को कैसे हम ओरली हल कर सकते हैं, इसके बारे में मैंने डिस्कस किया हुआ है। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। एनालॉगी पर बेस्ड आपका क्वेश्चन है सेवन इस टू फिफ्टी, तो आपको बताना है इलेवन इस टू what, यानी कि अगर हम सेवन के स्क्वायर की बात करें तो कितना हो जाता है फोर्टी नाइन और प्लस वन करेंगे तो हो जाएगा फिफ्टी। अब देखना है कि ग्यारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस प्लस वन करोगे एक सौ बाईस, और एक सौ बाईस आपका यहाँ पे विकल्प में देखने को भी मिल रहा है, यानी कि ऑप्शन सी में आपको देखने को मिल रहा है। तो क्वेश्चन काफी इजी था, इसको आप देख के ही आसानी से बना सकते थे बिना किसी कठिनाई के। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। ए से डी जाओगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे प्लस थ्री, बी से ई जाओगे तो कितना हो जाएगा प्लस थ्री, डी से जी जाओगे तो कितना हो जाएगा प्लस थ्री, और ई से एच जाओगे तो कितना हो जाएगा प्लस थ्री, यानी कि सब में आपको प्लस थ्री होता हुआ दिखाई दे रहा है एलिमेंट के पोजीशन के अकॉर्डिंग। तो 16 से 3 जाओगे तो हो जाएगा 19, 17 से 3 जाओगे तो हो जाएगा 20, 19 से 3 जाओगे तो हो जाएगा 22, और 20 से 3 जाओगे तो हो जाएगा 23। यानी कि एस टी वी और डब्ल्यू, एस टी वी और डब्ल्यू ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और प्लेस वैल्यू वगैरह के बारे में मैंने आपको वेरी फर्स्ट अगर हम बात करें लेक्चर, यानी कि जब हमने कोडिंग डिकोडिंग का डिस्कस, डिस्कशन किया तो वहाँ पे मैंने आपको हर एक प्रकार के प्रश्न के बारे में बताया कि आप कैसे प्लेस वैल्यू अगर याद है तो आसानी से क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। साथ ही साथ अप्रोच भी मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन आपका नंबर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन। अगर हम यहाँ पे बात करें क्वेश्चन की तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे डिफरेंस निकाल लेंगे। डिफरेंस की अगर हम बात करें तो एक और पचास के बीच कितने का डिफरेंस है, फोर्टी नाइन का डिफरेंस है। पचास और अगर हम बात करें एक सौ चौदह की तो पचास ये हो गया और चौदह यानी कि यहाँ पे आपको चौंसठ का डिफरेंस दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो पाँच में से चार गया आपका हो गया एक, नौ में से एक गया हो गया आठ, यानी कि आपको इक्यासी का डिफरेंस दिखाई दे रहा है। अगला क्या होगा, तो आप अगर इन नंबर्स को गौर से देखेंगे तो ये सारे के सारे नंबर्स आपको परफेक्ट स्क्वायर बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। यानी कि अगर हम बात करें तो ये सात का स्क्वायर है, ये आठ का स्क्वायर है, ये नौ का स्क्वायर है। तो अगला कितने का हो जाएगा, तो अगला हो जाएगा दस का स्क्वायर, यानी कि इसमें सीधे सीधे क्या जोड़ देना था, सौ आपको जोड़ देना था, यानी कि आंसर की बात करें तो हो जाएगा टू नाइन्टी फाइव, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। तो काफी आसानी से आप इस क्वेश्चन को भी बना सकते थे, कोई भी कठिनाई यहाँ पे आपको नहीं होने वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो दर्पण में घड़ी का प्रतिबिंब तीन घंटे तीस मिनट है, यानी कि जब आपसे बात करें दर्पण में प्रतिबिंब क्या है, या फिर जब हम बात करें घड़ी का दर्पण में प्रतिबिंब पूछा जाए, यानी कि दोनों ही प्रकार के प्रश्न में आपको करना कुछ नहीं है, बस आपको क्या करना है, इलेवन सिक्सटी से जो भी वैल्यू दी गई उसको माइनस कर देना। यानी कि अगर आपसे पूछा जाएगा किसी घड़ी में कोई समय आपको दे दिया गया है, दर्पण में क्या समय दिखाई देगा, तो उसके लिए भी आप क्या करोगे, 1160 में से माइनस करोगे, या फिर अगर दर्पण में कोई समय आपको दिखाई दे रहा है और एक्चुअल टाइम आपको ज्ञात करना है तो भी आप क्या करेंगे, 1160 में से ही माइनस करेंगे। टाइम की बात करें तो टाइम आपको दिया गया है 3:30, यानी कि यहाँ पे 60 में से 30 घटाओगे तो 30 और 11 में से 3 घटाओगे तो 8, यानी कि आठ बज के तीस मिनट आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। जब हम बात करेंगे वाटर की तो आपको क्या करना होगा, वैल्यू किसमें से घटाना होगा, तो 1830 में से आपको वैल्यू को घटाना होगा जब हम बात करेंगे वाटर इमेज यानी कि जल प्रतिबिंब की। चलिए अगला क्वेश्चन आपका लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स पर बेस्ड क्वेश्चन है, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें शब्दों के तार्किक क्रम पर आधारित आपका क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे जो आपको शब्द दिए गए हैं यानी कि जन्म, मृत्यु, अंत्येष्टि, विवाह और शिक्षा, तो अगर हम बात करें इनमें या तो क्या हो सकता है असेंडिंग ऑर्डर में आपको आंसर लगाना हो सकता है या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में आंसर आपको लगाना हो सकता है। तो अगर सबसे पहले हम बात करें यहाँ पे तो क्या आएगा, जन्म आएगा, यानी कि या तो आपको स्टार्टिंग में वन दिखाई देगा, या अगर हम बात करें सबसे लास्ट में आपका अंत्येष्टि आएगा, या तो आपको स्टार्टिंग में थ्री दिखाई देगा। तो ऐसा आपको होता हुआ केवल और केवल वन के साथ दिखाई दे रहा है, यानी कि सबसे पहले आपको वन दिखाई दे रहा है, यानी कि ये ऑप्शन आपका कैंसिल, ये ऑप्शन आपका कैंसिल। अब जन्म के बाद क्या करेंगे आप, जन्म के बाद होगी शिक्षा, यानी कि जन्म के बाद क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन फाइव हो जाएगा, वन के बाद आपका हो जाएगा फाइव, जो कि आपको एक ही विकल्प में बनता हुआ दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर ए में। तो अगर मैं ऐसे क्वेश्चंस की बात करूं तो मैंने आपको बताया कई बार हमें प्रॉपर सीक्वेंस नहीं पता होता, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे ऑप्शंस के बेसिस पे एलिमिनेट कर सकते हैं। जैसे हमें ये पता है कि मृत्यु के बाद ही क्या होगा, अंत्येष्टि होगा, यानी कि अगर हम बात करें टू के बाद ही क्या आएगा, थ्री आएगा। तो जहां कहीं भी आपको थ्री टू के पहले दिखाई दे जाए उन ऑप्शंस को आप क्या कर सकते थे, एलिमिनेट कर सकते थे। क्लियर? तो आप एलिमिनेशन से भी कई बार क्वेश्चंस को बना लेंगे। आपको पूरे अगर दिए गए वर्ड्स का प्रॉपर सीक्वेंस नहीं पता है, कुछ ही वर्ड्स के बारे में अगर आपको पता है कि इसके बाद ही आएगा या इसके पहले ही आएगा, तो उसके आधार पे भी आप ऑप्शंस को एलिमिनेट करके क्वेश्चंस को बना सकते हैं। डायरेक्टली आपको क्वेश्चंस को छोड़ नहीं देना है। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में एक शब्द चुने जो दिए गए शब्द के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर की, तो यहाँ पे वॉवेल कौन कौन से आए हैं, तो आई आया है, ए आया है, यू आया है, ई और ई भी आया है, यानी कि एक ही वॉवेल आपका मिसिंग है ओ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वॉवेल की। फॉर्चून में आपको ओ दिखाई दे रहा है, यानी कि ये आपका नहीं बनाया जा सकता। तो सबसे पहले जो एलिमिनेशन होगा वो हमारा किस पे बेस्ड होगा, वॉवेल्स पर बेस्ड होगा। और इसके बाद हम बात करेंगे कॉन्सोनेंट्स की। तो अगर वॉवेल से आपको डायरेक्ट बनता हो, और मोस्ट ऑफ द टाइम यानी कि कह सकते हैं कि आपका मोस्ट ऑफ द टाइम जो क्वेश्चन है वो वॉवेल पर ही बेस्ड आपका क्वेश्चन देखने को मिलेगा, या वॉवेल पर ही बेस्ड आप क्या कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट का यूज करके क्वेश्चन का आंसर आसानी से कर सकते हैं। फिर चाहे आपका क्वेश्चन बेस्ड हो which of the following word can be formed और which of the following word can not be formed, यानी कि दोनों ही प्रकार के प्रश्न को आप वॉवेल के कॉन्सेप्ट से आसानी से बना सकते हैं। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला क्वेश्चन आपका मैथमेटिकल ऑपरेशंस पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करें पहले ऑप्शन की, तो यहाँ पे आपसे बोला है कि किन दो साइन, किन दो संख्याओं का स्थान परस्पर बदलने से, which two number should be interchange to make the equation correct. और यहाँ पे अगर हम बात करें तो संख्याएं नहीं होंगी, यहाँ पे आपके साइन आ जाएंगे, ठीक है, कौन से दो चिन्ह आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको ऑप्शन में साइन देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें प्लस और माइनस की, अगर हम प्लस और माइनस को आपस में क्या कर देते हैं, इंटरचेंज कर देते हैं, यानी कि यहाँ पे अगर हम कर दें माइनस और यहाँ पे अगर हम कर दें प्लस, तो क्या ये इक्वेशन हमें करेक्ट होती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पे हम बोर्ड मॉस का रूल क्या करेंगे, फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो 10 डिवाइडेड बाई 10 यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगी अपने को एक। और यहाँ पे अगर हम बात करें ये हो जाएगा आपका 10, 10 माइनस वन, और यहाँ पे अगर हम बात करें 10 इंटू टेन की तो ये हो जाएगा 100, यानी कि आपको इक्वेशन कहीं से भी करेक्ट होती हुई दिखाई नहीं दे रही, यानी कि पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब हम बात करेंगे दूसरे ऑप्शन की। दूसरे अगर हम ऑप्शन की बात करें तो प्लस और डिवाइडेड बाई, तो यहाँ पे अगर हम कर देते हैं प्लस, यहाँ पे हम कर देते हैं डिवाइडेड बाई, तो 10 डिवाइडेड बाई 10 की वैल्यू मिल जाएगी अपने को कितनी, एक। फिर यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू मिल जाएगी 100, और उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो प्लस टेन और माइनस हंड्रेड, यहाँ पे भी आपको इक्वेशन करेक्ट होती हुई दिखाई नहीं दे रही है। अब हम बात करेंगे अगले विकल्प की, यानी कि नेक्स्ट ऑप्शन की। नेक्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें, यानी कि ये भी आपका हो गया एलिमिनेट, ये भी एलिमिनेट, ये भी एलिमिनेट। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो प्लस और मल्टीप्लाई, यहाँ पे अगर हम कर देते हैं प्लस और यहाँ पे हम कर देते हैं मल्टीप्लाई, तो 10 डिवाइडेड बाई 10 की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे 1, और 10 मल्टीप्लाइड बाई 1 की वैल्यू हो जाएगी 10, माइनस क्या कर देंगे आप यहाँ पे 10 प्लस 10 यानी कि 20, सॉरी यहाँ पे देखिए हमने चेंज कहाँ का किया था, अच्छा ये माइनस है, यहाँ पे आ गया आपका 10 माइनस 10 माइनस टेन, यानी कि 10 माइनस टेन करोगे और बचा आपका प्लस टेन, तो 10 माइनस टेन की वैल्यू हो गई जीरो, प्लस टेन की वैल्यू हो गई 10, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर जो थ्री है वो क्या कर रहा है, इक्वेशन को करेक्ट बना रहा है, यानी कि जो आपका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस में बेसिकली आपको जो स्टार्ट करना होता है वो लास्ट ऑप्शन से करना होता है, क्योंकि एग्जामिनर का जो मेन मोटिव होता है वो होता है आपका टाइम किल करना।
बिल्कुल बेसिक से आपको कुछ इक्वेशंस दिए गए होंगे और उसको आप आसानी से बना सकते हैं। बशर्ते क्या होता है कि आपका कहीं ना कहीं टाइम जो लॉस होता है उसके लिए आप क्या करेंगे, क्वेश्चन को हमेशा लास्ट से बनाना शुरू करेंगे, यानी कि लास्ट ऑप्शन से बनाना शुरू करेंगे, तो कहीं ना कहीं आप अपना समय बचा पाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, in an evening at the time of sunset a man is in head stand position, यानी कि अगर हम बात करें शीर्षासन अवस्था की, तो मैंने बताया है कि जो भी आपका राइट हैंड का पोजीशन होगा या फिर लेफ्ट हैंड का पोजीशन होगा वो एज इट इज रहने वाला है। केवल और केवल चेंज आपके कहाँ देखने को मिलेगा, आपको फेसिंग में देखने को मिलेगा। अगर मैं नॉर्मली बात करूं तो मान लीजिए मेरा फेस कहाँ है, टूवर्ड्स ईस्ट है, तो मेरा राइट हैंड कहाँ हो जाएगा, टूवर्ड्स साउथ हो जाएगा, और लेफ्ट हैंड कहाँ हो जाएगा, टूवर्ड्स नॉर्थ हो जाएगा। लेकिन जब यही हम शीर्षासन अवस्था की बात करेंगे तो जो मेरा फेसिंग होगा वो कहाँ हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, और उस केस में मेरा जो राइट हैंड है वो कहाँ रहेगा, साउथ रहेगा, और लेफ्ट हैंड कहाँ रहेगा, नॉर्थ रहेगा। यानी कि चेंज केवल और केवल आपको फेसिंग में देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ पे अगर बात करूं किसकी, इवनिंग केस की, यानी कि शाम के समय की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो बोल रहा उसकी छाया उसकी पीठ की ओर बनती है, तो उसके दाहिने हाथ की दिशा क्या होगी। तो इवनिंग टाइम में छाया जब हमारे सामने की ओर बनेगी नॉर्मल केस में, तो उस केस में शीर्षासन अवस्था में आपकी छाया कहाँ बनेगी, बिहाइंड द बैक, यानी कि हम बात करें आपके पीछे की ओर बनेगी। तो इवनिंग केस की बात करें तो जब पर्सन अगर कहाँ देख रहा है, फेसिंग टूवर्ड्स ईस्ट देख रहा है, तो उसका जो शेडो है वो कहाँ बनता है, अहेड ऑफ द पर्सन, यानी कि व्यक्ति के आगे की ओर बनता है। लेकिन जब शीर्षासन अवस्था की बात करेंगे तो व्यक्ति का मुख कहाँ होगा, यानी कि अगर नॉर्मल केस की बात करें तो हाथ राइट हैंड कहाँ हो जाएगा, राइट हैंड हो जाएगा आपका टूवर्ड्स साउथ और लेफ्ट हैंड हो जाएगा टूवर्ड्स नॉर्थ, और फेस कहाँ हो जाएगा आपका टूवर्ड्स ईस्ट, और परछाई कहाँ बनेगी, अहेड ऑफ द पर्सन. लेकिन जब हम बात करेंगे किसकी, शीर्षासन अवस्था की, तो सारी बातें आपकी सेम रहेंगी, बस चेंज कहाँ आएगा, फेसिंग में और शेडो में। तो फेसिंग कहाँ हो जाएगा, फेसिंग हो जाएगा टूवर्ड्स वेस्ट, और जो शेडो बनेगा वो कहाँ बनेगा, बिहाइंड द पर्सन. पूछा क्या जा रहा है आपसे, उसके दाहिने हाथ की दिशा क्या है, तो उसके दाहिने हाथ की दिशा हो जाएगी आपका दक्षिण, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। आंसर क्या हो जाएगा, साउथ। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका लॉजिकल वेन डायग्राम पर बेस्ड क्वेश्चन है, यानी कि एटमॉस्फेयर की बात की जा रही है, एयर की बात की जा रही है और ऑक्सीजन की बात की जा रही है। तो अगर हम एटमॉस्फेयर की बात करें तो एटमॉस्फेयर में आपका क्या पाया जाता है, ऑक्सीजन पाया जाता है। और अगर हम बात करें एयर की तो कहीं ना कहीं एयर क्या आपके एटमॉस्फेयर का एक पार्ट है, और अगर हम बात करें ऑक्सीजन की तो ऑक्सीजन भी आपको एयर में देखने को मिलेगा एज एन एलिमेंट, यानी कि ऑक्सीजन का क्या हो जाएगा, एक पार्ट हो जाएगा, सॉरी एयर का क्या हो जाएगा, एक पार्ट हो जाएगा आपका ऑक्सीजन। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी।
अगला क्वेश्चन आपका पासे पर आधारित क्वेश्चन है, यानी कि यहाँ पे बोला जा रहा है एक पासे की तीन अलग अलग स्थितियों को दर्शाया गया है, तीन वाले फलक के विपरीत कौन सा फलक होगा, यानी कि हमें थ्री का अपोजिट बताना है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे पोजीशन वन की और पोजीशन टू की, तो आपको कोई भी एलिमेंट कॉमन यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन जब हम बात करेंगे पोजीशन वन और थ्री की, तो यहाँ पे आपको थ्री और वन कॉमन दिखाई दे रहे हैं, यानी कि सिक्स का अपोजिट क्या हो जाएगा, फाइव। जब दो एलिमेंट कॉमन होंगे तो जो बचा हुआ एलिमेंट है वो क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। लेकिन यहाँ से हम तीन का अपोजिट कौन सा एलिमेंट होगा ये ज्ञात नहीं कर सकते, तो हमें क्या करना होगा, कंपेयर करना होगा पोजीशन टू और पोजीशन थ्री को। पोजीशन टू और थ्री की बात करें तो एक ही एलिमेंट आपको कॉमन दिखाई दे रहा है जो कि क्या है, फाइव। फाइव के बाद क्लॉकवाइज जाओगे तो मिलेगा फोर और यहाँ मिलेगा थ्री, यानी कि फोर का अपोजिट क्या हो जाएगा, थ्री। और क्वेश्चन में आपसे थ्री का अपोजिट पूछा है तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। इसके आगे आप मूव करते तो टू मिल जाता है और इसके आगे आप देखेंगे वन, यानी कि टू का अपोजिट हो जाएगा वन। और यहाँ से हम निकाल चुके हैं सिक्स का अपोजिट फाइव। क्लियर? तो किसी भी आपको एलिमेंट का अपोजिट पूछा जाए आप आसानी से यहाँ से निकाल सकते थे। How many triangles are there in the following figure. फटाफट से हमें यहाँ पे क्या करना है, त्रिभुजों की संख्या बतानी है, तो चलिए काउंट कर लेते हैं। इस हिस्से की बात करें तो इस हिस्से में आपको तीन ट्रायंगल्स बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए एक तो ये, दूसरा ये और तीसरा ये, पूरा मिला दें तो तीन यहाँ से मिल गए। तीन के बाद एक यहाँ से मिल गया चार और एक यहाँ से मिल गया पाँच। पाँच के बाद अगर हम बात करें तो एक ये मिल गया आपका छः, एक ये मिल गया आपका सात, सात के बाद एक ये मिल गया आपका आठ और एक ये मिल गया आपका नौ। नौ के बाद अगर हम बात करें तो दो ये बड़े वाले मिल गए दस और ये मिल गया आपका एक ग्यारह। इसके अलावा अगर हम बात करें तो देखिए दो ट्रायंगल आपको यहाँ देखने को मिल रहे हैं, बारह और तेरह। यानी कि अगर यहाँ पे हम त्रिभुजों की कुल संख्या की बात करें तो त्रिभुजों की कुल संख्या हो जाएगी यहाँ पे तेरह, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। फिर से देख लीजिए फटाफट से, जिन भी बच्चों को डाउट है। देखिए इस हिस्से की बात करें तो यहाँ से मिल गए कितने, तीन। फिर अगर हम इस हिस्से की बात करें तो इस हिस्से में हमें मिल गए दो और इस हिस्से में भी मिल जाएंगे हमें दो, यानी कि एक हो जाएगा ये छोटा वाला और एक हो जाएगा ये बड़ा वाला। तो यहाँ से हो गए तीन और प्लस हो गए चार। फिर हम बात करें अगर इस वाले हिस्से की तो यहाँ से मिल जाएंगे अपने को दो, और बात करें इस वाले हिस्से की तो यहाँ से मिल जाएंगे अपने को कितने, दो। तो यहाँ से देख सकते हैं चार दो छः चार दस तीन तेरह, यानी कि कुल त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी, तेरह हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पजल पर बेस्ड एक क्वेश्चन है। तो फटाफट से यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। क्वेश्चन आपके पास हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में अवेलेबल है, तो जिसको हिंदी में बनाना है हिंदी में ले सकता है स्क्रीनशॉट, जिसको इंग्लिश में बनाना है इंग्लिश में ले सकता है स्क्रीनशॉट। ठीक है, मैं फटाफट से यहाँ पे स्ट्रक्चर ड्रॉ कर देता हूँ। अगर हम बात करें स्ट्रक्चर की तो हम क्या करेंगे, दो पॉसिबल केसेस ड्रॉ करेंगे। जैसा कि हम लोगों ने क्लास में सीखा था, हम लोग क्या करते हैं, दो पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बना लेते हैं। व्यक्तियों की संख्या आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है आठ, eight people E E F G H J K L and M are sitting around a circular table, यानी कि एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर बैठे हैं। Each of them is of different profession, यानी कि हर व्यक्ति क्या है, अलग अलग प्रोफेशन से बिलोंग करता है। प्रोफेशंस आपको दिए गए हैं। आगे की अगर हम बात करें, बोला है कि but not necessarily in the same order, F is sitting second to the left of K, यानी कि अगर हम बात करें एफ की तो F second to the left of K बैठा है, यानी कि इसको अगर हम के मान लेते हैं, इसको अगर हम के मान लेते हैं तो एफ कहाँ है, second to the left of K, यानी कि एक दो, ये कौन हो जाएगा आपका एफ हो जाएगा, ये कौन हो जाएगा आपका एफ हो जाएगा। क्लियर। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है the scientist is an immediate neighbour of K. Scientist क्या है, के का एक पड़ोसी है, यानी कि अगर इसको हम साइंटिस्ट माने तो एक पॉसिबिलिटी ये बनेगी और एक पॉसिबिलिटी ये बनेगी कि साइंटिस्ट आपका इधर हो जाए, यानी कि दो पॉसिबल केसेस आपके बनाए जा सकते हैं। तो यही आपका बेनिफिट होता है जब हम दो पॉसिबल केसेस को लेकर के चलते हैं। एक आपका एलिमिनेट हो जाएगा और दूसरा कहीं ना कहीं आप आगे क्या कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है there are only three people between the scientist and E. जब आठ लोगों की बात करें और दोनों के बीच में, दो व्यक्तियों के बीच में तीन लोग होंगे तो हमेशा वो क्या करेंगे, आमने सामने बैठेंगे। यानी कि अगर हम बात करें साइंटिस्ट और ई के बीच में तीन लोग हैं तो इधर से भी गिनोगे तो एक दो तीन और इधर से भी एक दो तीन, यानी कि आमने सामने बैठेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा ई। चलिए इसके बाद अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है only one person sits between the engineer and E. Engineer और ई के बीच में एक व्यक्ति बैठता है, तो यानी कि यहाँ अगर एक व्यक्ति बैठा है तो यहाँ इंजीनियर हो सकता है, यहाँ एक व्यक्ति बैठा है तो यहाँ इंजीनियर हो सकता है, यहाँ एक व्यक्ति बैठा है तो यहाँ इंजीनियर, यहाँ एक व्यक्ति बैठा है तो यहाँ इंजीनियर, यानी कि यहाँ पे मल्टीपल पॉसिबिलिटी बन रही है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इस इंफॉर्मेशन को नोट करके रख लेंगे, यानी कि ई और इंजीनियर के बीच में एक व्यक्ति बैठता है, इंजीनियर इधर भी हो सकता है और इंजीनियर उधर भी हो सकता है। तो इसको हमने क्या किया, एज इंफॉर्मेशन नोट करके रख लिया। The columnist is to the immediate right of the engineer, यानी कि जो कॉलमिस्ट है वो इंजीनियर के क्या है, तत्काल दाहिनी ओर है। तो इसको हम क्या करेंगे, लिख लेंगे, इंजीनियर के तत्काल दाहिनी ओर कॉलमिस्ट है।
फिर बोला जा रहा है M is second to the right of K, ये हम बना सकते हैं। तो एम कहाँ बैठा है, के के सेकंड टू द राइट, तो एक दो यानी कि यहाँ पे हो जाएगा आपका एम और एक दो यहाँ पे हो जाएगा आपका एम। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है H is the scientist. H क्या है, साइंटिस्ट है, तो इसको भी हम यहाँ पे लिख सकते हैं। एच क्या हो जाएगा आपका, साइंटिस्ट हो जाएगा, यानी कि इसको हमने यहाँ पे लिख लिया। आगे की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है G and J are immediate neighbours of each other. G और जे क्या है, दोनों एक दूसरे के निकटतम पड़ोसी हैं। तो दो हमें क्या चाहिए, कॉन्जिक्यूटिव पोजीशंस चाहिए, और दो कॉन्जिक्यूटिव पोजीशंस की बात करें तो केवल और केवल यहाँ पे हमें दो कॉन्जिक्यूटिव पोजीशंस बनती हुई दिखाई दे रही है। और इस वाले स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे दो कॉन्जिक्यूटिव पोजीशंस बनती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन इनमें से जी कौन होगा और जे कौन होगा ये हम नहीं बता सकते। यानी कि या तो ये जे हो जाएगा, ये जी हो जाएगा, या तो फिर ये जे हो जाएगा या ये जी हो जाएगा। तो इसमें भी दो पॉसिबिलिटी है, जे या फिर जी के लिए, तो हम इसको इस प्रकार से लिख करके छोड़ देते हैं। आगे की बात करें तो बोला है neither G nor J is an engineer, यानी कि इंजीनियर की बात करें तो ना तो जी इंजीनियर होगा और ना तो जे इंजीनियर होगा। क्लियर। चलिए अगली इंफॉर्मेशन देखते हैं क्या बोला जा रहा है। तो बोला जा रहा है the financial analyst is to the immediate left of F. F के इमीडिएट लेफ्ट में कौन बैठा है, तो फाइनेंशियल एनालिसिस्ट बैठा है, यानी कि इसको हम एफ ए से लिख सकते हैं। यानी कि यहाँ पे ई क्या हो जाएगा, फाइनेंशियल एनालिसिस्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे की अगर हम बात करें the lawyer is the lawyer is second to the right of columnist. Columnist की भी अगर हम बात करें तो सेकंड टू द राइट यानी कि एक व्यक्ति को छोड़ करके यहाँ पे कौन मिल जाएगा, लॉयर मिल जाएगा। तो यानी कि इंजीनियर होगा, कॉलमिस्ट होगा, फिर एक व्यक्ति को छोड़ करके कौन हो जाएगा, लॉयर हो जाएगा। तो इसको हम यहाँ पे दोनों स्ट्रक्चर में क्या करेंगे, फिल करके देखेंगे कि कौन सी वाली कंडीशन ये सेटिस्फाई कर रहा है, फर्स्ट वाली या फिर सेकंड वाली। आगे की इंफॉर्मेशन की बात करें तो बोला जा रहा है the professor is an immediate neighbour of the engineer, यानी कि प्रोफेसर क्या है, इंजीनियर का इमीडिएट नेबर है। तो एक ही पॉसिबिलिटी बनेगी कि पहले हो जाएगा प्रोफेसर, प्रोफेसर के बाद मिलेगा इंजीनियर, इंजीनियर के बाद मिलेगा कॉलमिस्ट, फिर एक व्यक्ति को छोड़ करके मिल जाएगा लॉयर। आगे की इंफॉर्मेशन की बात करें तो बोला जा रहा है G is second to the right of the chartered accountant, यानी कि जी जो है वो चार्टेड अकाउंटेंट के सेकंड टू द राइट में बैठा है। तो अगर इसको हम सीए मान लेते हैं तो जी यहाँ हो जाएगा, इसको अगर हम सीए मान लेते हैं तो जी आपका यहाँ पे हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी आपकी बनती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर हम बात करें देखिए इंफॉर्मेशन लिखने का मेन मोटिव क्या होता है कि एक बार जो भी आपके डाटा यहाँ पे क्या हो गए, फिल हो गए, वो डाटा फिल कर लीजिए। जो डाटा फिल आप नहीं कर पाए उसको एज एन इंफॉर्मेशन आप क्या करेंगे, नोट करके लिख लेंगे। इससे बेनिफिट ये होगा कि बार बार आपको पैराग्राफ पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपके पास इंफॉर्मेशन लिखी हुई होगी। यानी कि केवल और केवल उन इंफॉर्मेशन को हमें क्या करना होगा, मर्ज करके देखना होगा और जिस भी वो क्या करेंगे स्ट्रक्चर में हमें प्रॉपर तरीके से मर्ज होते हुए दिखाई देंगे, वही हमारा क्या हो जाएगा, सही आपका सॉल्यूशन फिगर हो जाएगा और उसी के बेसिस बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, पूछे गए प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं बची हुई इंफॉर्मेशन की, जो कि आपको बोला गया था लास्ट क्या, G second to the right of chartered accountant. तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज बन रही हैं कि अगर हम क्या करेंगे, इसको चार्टेड अकाउंटेंट मानेंगे तो जी यहाँ बैठेगा, और अगर हम क्या करेंगे, इसको चार्टेड अकाउंटेंट मानेंगे तो जी आपका यहाँ पे बैठेगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसको अगर हमने चार्टेड अकाउंटेंट माना तो एक दो जी यहाँ पे बैठेगा और ये चार्टेड अकाउंटेंट हो नहीं सकता। तो हम क्या करेंगे, पहले जहाँ पे कम पॉसिबिलिटी है उसके आधार पे हम स्ट्रक्चर को ड्रॉ करेंगे। तो हम बात करें अगर यहाँ पे तो जी की पोजीशन क्या हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी। ये हो जाएगा आपका जी, ये हो जाएगा आपका जे, और ये हो जाएगा बंदा आपका क्या, सी ए, यानी कि चार्टर्ड अकाउंटेंट, ठीक है। अब अगर हम बात करें यहाँ पे तो बोला गया था प्रोफेसर, इंजीनियर और कॉलमिस्ट, यानी कि तीन हमें कॉन्जिक्यूटिव पोजीशंस चाहिए। तो अगर हम बात करें तीन कॉन्जिक्यूटिव पोजीशंस की, तो अगर इसको हम मान लेते हैं प्रोफेसर, इसको हम मान लेते हैं इंजीनियर और इसको हम मान लेते हैं कॉलमिस्ट, ठीक है। फिर एक बंदे को छोड़ करके हमें मिल जाएगा क्या, लॉयर। यानी कि ये कंडीशन हमारी सेटिस्फाई होती हुई हमें दिखाई नहीं दे रही है, ये कंडीशन हमें हमें सेटिस्फाई होती हुई दिखाई नहीं दे रही है, यानी कि इसको हम क्या करेंगे, एज इट इज अभी छोड़ देंगे। आपने देखा कि इसको हमने मान लिया प्रोफेसर, प्रोफेसर के बाद इंजीनियर, इंजीनियर के बाद कॉलमिस्ट, कॉलमिस्ट के बाद एक बंदे को छोड़ करके मिलना चाहिए था लॉयर। और यहाँ पे अगर बोला जाए तो बोला था G second to the right of chartered accountant, यानी कि इसको हम ऑलरेडी क्या मान चुके थे, सीए मान चुके थे, तभी यहाँ पे हमने जी को क्या कर दिया था, फिक्स कर दिया था, ठीक है। एक बार हिंदी में भी देख लेते हैं, दाएं से दूसरे स्थान, ठीक है। अब अगर हम बात करें इस वाले स्ट्रक्चर की, तो यहाँ पे जी के लिए हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज बन रही हैं, यानी कि या तो हम इसको मान लेते हैं सीए या फिर इसको हम मान लेते हैं क्या, चार्टर्ड अकाउंटेंट। अब हमारे पास इंफॉर्मेशन लिखी हुई है तो हमें किसी प्रकार की कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली। अगर हम बात करें स्ट्रक्चर की तो हमें सबसे पहले तीन कॉन्जिक्यूटिव पोजीशंस चाहिए, किसके लिए, प्रोफेसर, इंजीनियर और कॉलमिस्ट के लिए। तो अगर इसको हम मान लेते हैं प्रोफेसर, इसको मान लेते हैं इंजीनियर, तो ये हो जाएगा आपका कॉलमिस्ट। अगर इसको हम मानेंगे प्रोफेसर तो ये हो जाएगा इंजीनियर, फिर ये हो जाएगा कॉलमिस्ट और एक को छोड़ करके लॉयर। यानी कि यहाँ पे भी दो पॉसिबिलिटीज बनती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन अगर आप यहाँ से स्टार्ट करते हैं प्रोफेसर, इंजीनियर, कॉलमिस्ट से, तो सीए के सेकंड टू द राइट में जी बैठा है, ये वाली कंडीशन आपको फुलफिल होती हुई दिखाई नहीं देगी, इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यानी कि इसको हम मान लेंगे क्या, प्रोफेसर, इसको हम मान लेंगे कॉल इंजीनियर, इसको हम मान लेंगे कॉलमिस्ट, और कॉलमिस्ट को एक छोड़ करके मिल जाएगा आपका कौन, लॉयर, यानी कि ये वाला हो जाएगा आपका लॉयर। और जी जो है वो आपका second to the right CA बैठा है, यानी कि ये हो जाएगा सीए, तो ये वाला हो जाएगा आपका कौन, ये वाला बंदा हो जाएगा आपका जे, और ये वाला बंदा हो जाएगा आपका जी, यानी कि ये हो जाएगा आपका जी और ये हो जाएगा आपका जे, यानी कि जे क्या हो जाएगा, लॉयर हो जाएगा, और जी क्या हो जाएगा, फाइनेंशियल एनालिसिस्ट हो जाएगा। अब अगर हम बात करें प्रोफेशन की, तो हमारे पास एक ही प्रोफेशन बचा हुआ है जो कि क्या है, डॉक्टर, यानी कि एफ क्या हो जाएगा, डॉक्टर हो जाएगा। और अगर हम बात करें पर्सन की, तो एक ही पर्सन हमारे पास यहाँ पे बचा हुआ है जो कि है अपना एल, यानी कि ये हो जाएगा एल। ठीक है, तो आपने देखा कि दो पॉसिबिलिटीज हम लोग लेकर के चले, और इन केस अगर यहाँ पे गलत होता भी है और इंफॉर्मेशन हमारे पास अगर नोट डाउन होकर रखी है तो क्वेश्चन को बनाने में हमें अधिक समय नहीं लगेगा, हम आसानी से क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे पूछे गए प्रश्न की, तो बोला है who is sitting second to the right of E, यानी कि ई के दाहिनी और दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, जी। या तो जी पूछा होगा या तो फाइनेंशियल एनालिसिस पूछा होगा, लेकिन यहाँ पे आपको जी देखने को मिला तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब इसी स्ट्रक्चर पर बेस्ड हम बाकी के क्वेश्चंस का भी आंसर आसानी से कर सकते हैं, यानी कि who among the following is professor, तो आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे प्रोफेसर कौन है, तो प्रोफेसर आपका यहाँ पे है के, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, के, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आगे की बात करें तो बोला जा रहा है हु अमंग द फॉलोइंग, अच्छा ये तो हो गया who among the following is professor. फिर हम बात करें दी गई व्यवस्था के आधार पर निम्नलिखित पांच में से चार एक निश्चित तरीके से समान है और इसलिए एक समूह बनाते हैं, यानी कि H chartered accountant, M doctor, J engineer और एल वित्तीय विश्लेषक। ठीक है, H chartered accountant, M doctor, यानी कि आपने देखा कि डॉक्टर कौन है, डॉक्टर है एफ, डॉक्टर कौन है, एफ है, यानी कि आपको जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है एच को दिया गया है क्या, चार्टेड अकाउंटेंट, तो एच क्या है आपका, साइंटिस्ट है और चार्टेड अकाउंटेंट के सामने बैठा हुआ है। अगर हम बात करें यहाँ पे एम, तो एम क्या है, डॉक्टर के सामने बैठा हुआ है। ठीक है, यानी कि यहाँ पे हम बात करें जो आपको इंफॉर्मेशन दी गई थी वो एक व्यक्ति दिया गया और उसके सामने किस प्रोफेशन का व्यक्ति बैठा है, इस आधार पर आपको इंफॉर्मेशन दी गई है। तो दो इन्फॉर्मेशन तो हमने रीड कर लिया कि यहाँ पे दो इन्फॉर्मेशन सही है, यानी कि एच क्या था, चार्टर्ड अकाउंटेंट के सामने बैठा हुआ था, एम क्या था, डॉक्टर के सामने बैठा हुआ था। आगे की बात करें तो जे इंजीनियर और एल वित्तीय विश्लेषक, यानी कि जे इंजीनियर के सामने बैठा है या नहीं और एल वित्तीय विश्लेषक यानी कि एल आपका फाइनेंशियल एनालिसिस्ट के सामने बैठा हुआ है, और अगर हम बात करें जे की तो जे आपका प्रोफेसर के सामने बैठा हुआ है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि जे आपका इंजीनियर के सामने नहीं बैठा हुआ है, जे आपका इंजीनियर के सामने नहीं बैठा हुआ, आप इसको क्लियरली देख सकते हैं। जे किसके सामने बैठा हुआ है, तो जे आपका प्रोफेसर के सामने बैठा हुआ है, ठीक है। तो बाकी के प्रश्नों को भी आप इसी स्ट्रक्चर से क्या करेंगे, आसानी से सॉल्व कर लेंगे। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था। वैज्ञानिक के संदर्भ में एल का स्थान क्या है, यानी कि साइंटिस्ट के रिस्पेक्ट में एल की पोजीशन क्या है। साइंटिस्ट के रिस्पेक्ट में एल की अगर हम बात करें पोजीशन की, चलिए साइंटिस्ट के रेस्पेक्ट में एल की पोजीशन की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, या तो सेकंड टू द राइट, या तो एक दो तीन चार पाँच छः सिक्स्थ टू द लेफ्ट, या तो क्या हो जाएगा सेकंड टू द राइट, या तो हो जाएगा सिक्स्थ टू द लेफ्ट. तो इस प्रकार से आपने अगर क्वेश्चन को बना लिया, यानी कि स्ट्रक्चर को आपने बना लिया, तो आप आसानी से क्या करेंगे, पूछे गए पांच के पांचों को क्वेश्चंस को आसानी से हल कर पाएंगे। दाएं से दूसरा हो जाएगा इस पूछे गए प्रश्न के लिए उत्तर। What is the position of L with respect to, ठीक है, दी गई व्यवस्था के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। ई वित्तीय विश्लेषक है, ई वित्तीय विश्लेषक का निकटतम पड़ोसी, यानी कि फिर से हमें क्या करना होगा, स्ट्रक्चर पे जाना होगा, स्ट्रक्चर को देखना होगा। एच एफ और वित्तीय विश्लेषक के ठीक बीच में बैठा है, तो वन बाई वन इसको हम क्या करेंगे, चेक कर लेंगे। तो सबसे पहले इंफॉर्मेशन क्या दी गई है, ई वित्तीय विश्लेषक का निकटतम पड़ोसी है। देखते हैं कॉपी करने का, ई वित्तीय विश्लेषक का निकटतम पड़ोसी है, यानी कि ई की बात करें, नहीं, ई आपका वित्तीय विश्लेषक का निकटतम पड़ोसी नहीं है, तो पहली ही इंफॉर्मेशन आपकी क्या है, गलत है। अच्छा, पूछा है कौन सी इंफॉर्मेशन आपकी सही है, पूछा गया है कि दी गई व्यवस्था में कौन सी इंफॉर्मेशन आपकी क्या है, सही है। ई वित्तीय विश्लेषक का निकटतम पड़ोसी गलत, एच एफ और वित्तीय विश्लेषक के ठीक बीच बैठा है, वकील डॉक्टर के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, वकील डॉक्टर के बाएं से, और दिए गए सभी कथन सत्य हैं। तो ये वाला तो ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो जाएगा, डी डी वाला ऑप्शन आपका हो जाएगा एलिमिनेट, यानी कि दिए गए सभी कथन सत्य हैं, ये बात क्या है, गलत है। फिर आपको दिया गया वकील डॉक्टर के बाएं से दूसरे बैठा है और एच एफ और वित्तीय विश्लेषक के बीच में बैठा है, वकील डॉक्टर के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, इसको भी हम लोग चेक कर लेते हैं।
वकील डॉक्टर के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, यानी कि ये इन्फॉर्मेशन की बात करें तो ये आपको यहाँ पे करेक्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि जो लॉयर है वो क्या है, डॉक्टर के बाएं दूसरे स्थान पर है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। तो इस प्रकार आप पजल पर बेस्ड पांच के पांचों क्वेश्चंस को आसानी से बना पाएंगे अगर एक बार आपने स्ट्रक्चर ठीक ठीक बना लिया तो। बात कर लेते हैं इसके बाद पूछे गए प्रश्नों की। अगला क्वेश्चन देखते हैं किस पर बेस्ड है। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन आपका बेस्ड है डेटा डिसीजन मेकिंग पर बेस्ड, ठीक है। यानी कि ऐसे क्वेश्चंस को बनाने के लिए हमें क्या अप्रोच फॉलो करना है इसके बारे में मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, लेकिन फटाफट से यहाँ पे हम एक बार इसको देख लेते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है इंजीनियरिंग कॉलेज में प्रवेश के लिए निम्नलिखित शर्तें एक छात्र चाहिए, ठीक है। यानी कि एक साथ एक छात्र को एडमिशन लेने के लिए कौन कौन सी कंडीशंस को फॉलो करना होगा ये आपको यहाँ पे दिया गया है। क्वेश्चन बनाने के लिए आपको अप्रोच क्या करना है इसके बारे में हम बात कर लेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखो, मैं फिर से मेरे को आना पड़ेगा बैक में बार बार क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। चलो खैर कोई नहीं, इसको हम क्या करते हैं पीडीएफ ही खोल लेते हैं, एक बार में काम हो जाएगा, बार बार स्ट्रक्चर नहीं बनाना पड़ेगा। हम्म चलिए, तो यहाँ पे अगर हम बात करें कौन कौन सी शर्तों को क्या करना होगा, एक स्टूडेंट को फॉलो करना होगा, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको दिया गया है एक सात दो हज़ार को न्यूनतम 18 वर्ष की आयु, यानी कि हम बात करें एज की तो यहाँ पे कितना होना चाहिए, 18 इयर्स का होना चाहिए। अगर डेट की बात करें तो एक सात दो हज़ार, ठीक है, एज क्राइटेरिया। दूसरे की अगर हम बात करें तो बोला है बारहवीं कक्षा में कम से कम 60 प्रतिशत अंक, यानी कि हम बात करें ट्वेल्थ में तो 60 परसेंट क्या होने चाहिए, मार्क्स होने चाहिए। फिर आपको दिया गया प्रवेश परीक्षा में कम से कम 70 परसेंट, यानी कि हम बात करें एंट्रेंस एग्जाम में यानी कि एंट्रेंस एग्जाम में कम से कम कितने होने चाहिए, सेवेंटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। फिर आपको बोला है प्रवेश के समय पंद्रह हजार रुपये पहली किस्त के भुगतान के लिए तैयार होना चाहिए। यानी कि अगर हम बात करें एडमिशन, यानी कि एट द टाइम प्रवेश के समय, इसको एडमिशन ही लिख लेते हैं, चलिए at the time of admission क्या होना चाहिए, फिफ्टीन थाउजेंड देने के लिए एग्री होना चाहिए। फिर अगर हम बात करें एक छात्र जो सभी शर्तों को पूरा करता है सिवाय, यानी कि एक्सेप्शनल केसेस की बात करें तो ये चार कंडीशंस तो आपको फुलफिल करनी ही करनी होगी एडमिशन लेने के लिए। लेकिन यहाँ पे कुछ एक्सेप्शनल केसेस भी हैं। एक्सेप्शनल केसेस की बात करें तो ए में क्या दिया गया है, यदि बारहवीं में साठ परसेंट अंक हासिल नहीं किया लेकिन प्रवेश परीक्षा में आपका अस्सी परसेंट अंक हासिल किए हैं तो मामला कॉलेज प्रशासन को संदर्भित किया जाएगा। यानी कि ट्वेल्थ की बात करें, अगर ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट नहीं है बट एंट्रेंस यानी कि हम प्रवेश परीक्षा की बात करें, प्रवेश परीक्षा में कितने हैं, एट्टी परसेंट अगर अंक पाया है तो मामला किसको जाएगा, तो मामला जाएगा आपका कॉलेज प्रशासन को, यानी कि कॉलेज एडमिनिस्ट्रेशन को। ठीक है, कॉलेज प्रशासन। और एक और जो यहाँ पे आपको एक्सेप्शनल केस दिया गया है बी, अगर कोई पंद्रह हज़ार रुपये का भुगतान नहीं कर सकता है लेकिन कम से कम दस हज़ार का भुगतान करता है तो मामला कॉलेज के डीन को भेजा जाएगा। यानी कि अगर हम बात करें बी की तो यहाँ पे पंद्रह के बजाय अगर कोई दस हज़ार देने को राज़ी है तो मामला किसके पास जाएगा, कॉलेज के डीन को भेजा जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको इन्फॉर्मेशन एक बार क्या कर लेनी होगी, नोट डाउन करके लिख लेनी होगी। अब इन्फॉर्मेशन आपने लिख ली, अब जो भी प्रश्न आपसे पूछा जाएगा आप उसका उत्तर आसानी से दे सकते हैं बिना पैराग्राफ को पढ़े हुए। देखिए कैसे, सबसे पहले अगर हम बात करें, रिया शर्मा ने क्रमशः सिक्सटी थ्री परसेंट और सेवेंटी फाइव परसेंट अंक बारहवीं कक्षा और प्रवेश परीक्षा में प्राप्त किए। यानी कि ये वाली कंडीशन आपके फुलफिल हो रही है और ये वाली कंडीशन भी क्या हो रही है, फुलफिल। चलिए ये दोनों कंडीशन आपके क्या हो रहे हैं, फुलफिल हो रहे हैं। इसके आगे की बात करें तो उनका जन्म तेरह दिसंबर उन्नीस सौ इक्यासी को हुआ था, यानी कि एटलीस्ट क्या होना चाहिए, एटीन ईयर्स का होना चाहिए। तो इक्यासी से अगर हम बात करें दो हज़ार की, तो यहाँ पे आप उन्नीस साल आपके लगभग पूरे होते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, यानी कि एज का क्राइटेरिया भी वो क्या कर रही है, फुलफिल कर रही है।
अब अगर हम बात करें, वह प्रवेश के समय पंद्रह हजार रुपये भुगतान कर सकती है और at the time of admission वो क्या कर सकती है, पंद्रह हजार रुपये का भुगतान भी कर सकती है। यानी कि सारी की सारी शर्तें अगर वो क्या कर रही है, फुलफिल कर रही, तो छात्र को प्रवेश दिया जाना, यानी कि उसका एडमिशन क्या हो जाएगा, यहाँ पे डन हो जाएगा, उसको एडमिशन मिल जाएगा। क्लियर? यानी कि पहले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, छात्र को एडमिशन दिया जाना है। हालांकि आपके जो एग्जाम में होंगे, यहाँ पे मैं पांच ऑप्शन के साथ आपको बता जरूर रहा हूँ, लेकिन एग्जाम में आपके चार ही विकल्प आपको दिए जाएंगे। जैसा कि आपको पता है कि आफ्टर 2017 आपके जो ऑप्शन है वो कितने हो जा हो जाते हैं आपके, अगर हम बात करें सी सेट में या हम बात करें प्रीलिम्स में, तो आपको चार विकल्प यहाँ पे देखने को मिलेंगे प्रत्येक प्रश्न के लिए। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला जूही मालिनी ने क्रमशः 80% और 85% अंक बारहवीं और प्रवेश परीक्षा में प्राप्त किए, यानी कि ये दोनों कंडीशन क्या हो रही है, फुलफिल हो रही है। फिर आपको बोला जा रहा है वह प्रवेश के समय दस हजार रुपये दे सकती है और 23 मार्च 1982 को जन्मी है। यानी कि अगर हम बात करें 23 मार्च 1982 से जब हम बात करेंगे 23 मार्च 2000 की, तो ऑब्वियस सी बात है उसकी जो एज है वो 18 हो चुकी है। और यहाँ पे अगर हम बात करें वह दस हज़ार रुपये दे सकती है, तो ये मामला आपका किसको भेजा जाएगा, ये मामला आपका कॉलेज डीन को भेजा जाएगा। यानी कि हम बात करें ये कंडीशन वह फुलफिल नहीं कर रही, लेकिन इसके एक्सेप्शनल केस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है जो कि वो फुलफिल कर रही है, यानी कि वो पंद्रह हज़ार तो नहीं, लेकिन एडमिशन के टाइम पे दस हज़ार रुपये पे कर सकती है पहली किस्त के रूप में। तो यहाँ पे आपका जो मामला है वो किसको भेजा जाएगा, कॉलेज डीन को भेजा जाएगा। अगर अगर हम बात करें एज वाले क्राइटेरिया की, तो एज वाले क्राइटेरिया को भी वो फुलफिल कर रही थी, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे मामला कॉलेज डीन को भेजा जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो बोला जा रहा अमित नाइक ने, एक ने काट दो भाई, क्रमशः 80% और 85% बारहवीं कक्षा और प्रवेश परीक्षा में प्राप्त की, यानी कि ये भी फुलफिल हो रहा है, ये भी फुलफिल हो रहा है। उनका जन्म 20 अक्टूबर, यानी कि 20 अक्टूबर की बात करें तो अक्टूबर होता है आपका कौन सा, दसवां महीना होता है। और यहाँ पे आपको एक सात दो हजार तक की बात की जा रही कि एक सात दो हजार तक अट्ठारह वर्ष वह पूरे हो जाना चाहिए। तो बयासी से अगर हम बात करें 2000 की, तो सातवें महीने में वह अट्ठारह वर्ष का पूरा नहीं हो रहा है, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, सीधे सीधे उसको एडमिशन नहीं दिया जाएगा, यानी कि छात्र को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। आप ऑप्शन नंबर ई के साथ में जाएंगे। आगे की इंफॉर्मेशन आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं थी। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले क्वेश्चन की बात करें तो बोला जा रहा है choose the correct mirror image of the figure X, यानी कि आपको यहाँ पे एक फिगर दिया गया, इसका आपको करेक्ट मिरर इमेज बताना है कि दी गई आकृतियों में से कौन सा वाला होगा। तो मिरर इमेज की अगर हम बात करें तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि जो लेफ्ट वाला पोर्शन है वो राइट हो जाएगा, जो राइट वाला है वो लेफ्ट हो जाएगा, या फिर जो ईस्ट है वो वेस्ट हो जाएगा, जो वेस्ट है वो ईस्ट हो जाएगा। लेकिन नॉर्थ और साउथ में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। यानी कि ये वाले अगर हम ट्रायंगल के हिस्से की बात करें तो ये टूवर्ड्स लेफ्ट दिखाई दे रहा है, तो ये आपको टूवर्ड्स राइट दिखाई देगा, और ऐसा आपको केवल और केवल एक ही विकल्प में दिखाई दे रहा है ऑप्शन नंबर डी में, तो आप ऑप्शन नंबर डी के साथ में जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग पर बेस्ड आपका क्वेश्चन है, और मैंने आपको सिखाया है कि लास्ट फोल्ड पे हम क्या करते हैं, मिरर लगाते हैं। लास्ट फोल्ड पे अगर हम मिरर लगाएंगे, जब इसको हम ओपन करेंगे तो ये इतने हिस्से को कवर करेगा, और जब दोबारा से हम यहाँ पे मिरर लगाएंगे तो इसको खोलेंगे तो ये इतने हिस्से को क्या करेगा, कवर करेगा। यानी कि जब आप इस हिस्से को खोलते हो तो यहाँ पे एक ऊपर में ट्रायंगल के पास में जो ट्रायंगल आपको बनता हुआ दिखाई देगा, और यहाँ पे भी ट्रायंगल के पास जब इसको आप ओपन करोगे तो एक ट्रायंगल आपको बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि इस प्रकार के दो ट्रायंगल हैं तो आपको इस प्रकार के टोटल आठ ट्रायंगल बनते हुए दिखाई देंगे। जब मिरर आप ऊपर लगाते हैं तो जो आपकी आकृति बनती है वो कैसी बनती है, वो बनती है आपकी जल प्रतिबिंब, और जब मिरर आप लेफ्ट या राइट में लगाते हैं तो आपका बनता है दर्पण प्रतिबिंब। तो आप यहाँ पे सीधे सीधे ऑप्शंस को क्या कर सकते हैं, एलिमिनेट कर सकते हैं। अगर हम बात करें इस वाले ऑप्शन की तो ये भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा, बचेगा आपका एक ही विकल्प ऑप्शन नंबर सी। यानी कि इसको आप अगर चार खंडों में विभाजित करें तो आपको प्रत्येक खंड में, यानी कि हम बात करें यहां से जब आप टूवर्ड्स लेफ्ट देखोगे तो इसका आपको क्या दिखाई देगा, मिरर इमेज दिखाई देगा। ऊपर देखोगे तो आप इसका क्या दिखाई देगा, वाटर इमेज बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। तो ये था आज के लिए आपका एमसीक्यू। एमसीक्यू की अगली सीरीज भी आपको जल्द ही प्रोवाइड कराई जाएगी। अगर हम बात करें रीजनिंग सेक्शन की तो कहीं ना कहीं आप लोगों को अपना एक एनालिसिस करते हुए चलना है, और जितने भी लोगों ने इस सेशन को वॉच किया सभी को कमेंट करके एटलीस्ट ये बताना है कि आपके कितने क्वेश्चंस यहाँ पे सही हो रहे हैं या किन टॉपिक्स में आपको कठिनाई आ रही है, जिससे क्या हो सकेगा ज़्यादा से ज़्यादा हम आपकी हेल्प कर पाएंगे। क्लियर। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you.